वो व्यक्ति भी इतना लापरवाह है जिसने हजार बार सुना है। जाना होगा, वो दिन दूर नहीं, और तब तुम्हें पता चलेगा कि मानव देह क्या है, हमने उसमें क्या किया। न तन से, न मन से, न धन से, तीनों से परमार्थ नहीं बनाया। इसके बाद जब हम भेजे जाएंगे नीचे की योनियों में और दिन भर भागेंगे पेट भरने को और डंडे खाएंगे, तब समझ में आएगा हाँ कि संत महात्मा और शास्त्र वेद क्या कहते थे। हम सुनते थे और सिर हिलाते थे और गुरु को प्रणाम भी करते थे, आरती भी करते थे, लेकिन जब पैसे की बात सुनते थे तो गुरु जी के प्रति दुर्भावना हो जाती थी। ये क्या गुरु जी अपने लिए कर रहे हैं? मैं अभी वृंदावन गया था दो दिन को, मैंने देखा वो बुढ़िया बुढ़िया स्त्रियां हैं सब, नाइन्टी परसेंट नहीं सेंट परसेंट, नंगे पांव इस ठंड में, कोई एक धोती ओढ़े हुए है, कोई एक फटी शाल ओढ़े हुए है, कोई ऐसे ऐसे कांपते हुए मंदिर जा रही है। मैं भी एक मनुष्य हूं, मुझसे सहा नहीं गया। अभी अक्टूबर में मैंने सत्तर लाख की सेवा की थी, हमने कहा फिर करूंगा, भीख मांग के करूंगा। और वहां के लोगों ने कहा अरे महाराज जी अभी तो आपने किया था। हमने कहा अरे ये दस बीस बुढ़िया कहीं मर गई ठंड में, तो नहीं अभी करना है। और सब प्रोग्राम हमारा जो था कहीं जाने का वो सब कैंसिल करके मैं दिल्ली आया। हमने कहा ये सबसे बड़ा शहर है, यहां हमने बहुत सत्संग दिया है, बहुत गला फाड़ फाड़ के समझाया है, यहां से हमारा हिसाब बैठ जाएगा चालीस पचास लाख का।
हमने आप लोगों को अनाउंस किया, बताया, दान का महत्व भी बताया शास्त्रों वेदों से। दो तीन आदमी तो ऐसे हैं हमारे सत्संग में जो अकेले हाथ उठा देते, चालीस लाख की सेवा मैं करूंगा। आप तमाम लोगों से मत कहिए। और ऐसे तो सैकड़ों हैं जो एक लाख कर सकते हैं, लेकिन <laughs> यहां से भी पूरा नहीं हुआ। तो ये क्यों ऐसा है? इसलिए कि जिसका हृदय जितना शुद्ध है वो उतने ही तेजी से भगवान की ओर चलता है, गुरु पर उतने ही जबरदस्त विश्वास करता है, आज्ञा पालन करता है। और जितना मलिन होता है उतना अपने शरीर पर, अपने परिवार पर।